हेलो दोस्तों, मैं कृष्ण आर्य और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Arya coaching. जैसा कि आप जानते हैं, आप यहां पर पढ़ते हैं इंटरमीडिएट की मैथ और फिजिक्स बहुत ही सरल तरीके से, बहुत ही यूनिक तरीके से। तो आपसे मैं कहना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको आने वाले वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आसानी से मिल सके और आप सारे के सारे वीडियोज अच्छे से देख सकें और अच्छे से पढ़ाई कर सकें। ठीक है, तो आज की क्लास हम लेके आए हैं आप लोगों के लिए मैथ की क्लास, और आज की मैथ की क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं relation and function की जो मिसलेनियस एक्सरसाइज है उसके कुछ क्वेश्चंस छूट गए थे, उनको आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। ऑलरेडी हमने इस Vividh prashnavali के क्वेश्चन नंबर वन से क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व तक के डिस्कस कर लिए हैं, पिछले दो वीडियोस में दे चुका हूं। आज इस एक्सरसाइज का तीसरा वीडियो है और इसके बाद में relation and function पूरी तरह से आपका समाप्त हो जाएगा। ठीक है, तो मैं कहना चाहूँगा कि अगर आप में से किसी ने भी पिछले वाले वीडियोस नहीं देखे हैं या फिर आपको किसी भी तरह से relation function आपको समझ में नहीं आता है, आपने कहीं भी पढ़ा है, आपने कोचिंग में पढ़ा, कहीं भी पढ़ा हो और आपको समझ में नहीं आता है, तो डेफिनेटली मैं कहना चाहूँगा कि एक बार ज़रूर विजिट करिए हमारे चैनल पर। मतलब शुरुआत से लेसन सॉरी कह सकते हैं कि एक्सरसाइज 1.1 से सारे के सारे वीडियोस अगर आप सीरियल वाइज देखेंगे तो मैं पूर्ण विश्वास के साथ कहता हूं कि डेफिनेटली आप अच्छे से relation function जानने लगेंगे और समझने लगेंगे। ठीक है, तो आज की क्लास हम लोग स्टार्ट करते हैं। आज की क्लास में हमें पढ़ना है एक्सरसाइज वन जो miscellaneous exercise है, इसके कुछ क्वेश्चंस मैंने बताया है कि एक से बारह तक के क्वेश्चंस ऑलरेडी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं पिछले वाले वीडियोस में। आज हमें क्वेश्चन नंबर थर्टीन से डिस्कस करना है। ओके, तो हम लेते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन। आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, देखिएगा, दिया गया है किसी प्रदत्त अतिरिक्त समुच्चय x के लिए मान लीजिए कि स्टार, मतलब एक संक्रिया दी गई है, बाइनरी ऑपरेशन दिया गया है स्टार, और ये क्या दिया गया है, स्टार जो बाइनरी ऑपरेशन दिया गया है, दिया गया है P X P X P X cross P X, sorry P X cross P X instant to P X. Okay, P X क्या होता है आपको पता ही है कि पी एक्स जो होता है पावर सेट होता है, मतलब एक्स एक कोई भी समुच्चय होता है, कोई भी सेट होता है और उसके जो उप समुच्चय होते हैं, सबसेट होते हैं, सारे के सारे सबसेट जिस सेट में होते हैं उसे हम पावर सेट कहते हैं। मैंने पिछले वाले वीडियो में एक बात समझाया भी था, अगर आप में से किसी ने नहीं देखा है तो प्लीज उस वीडियो को देखिएगा, आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, आगे की बात करते हैं, जहां दिया गया है A star B, A star B मतलब जो ए और ये जो बाइनरी ऑपरेशन है बी के साथ, इसका मतलब क्या है बताया गया है A star B equal A minus B union B minus A. Okay, A minus B union B minus A ये दिया गया है for all A comma B belongs to P X द्वारा परिभाषित है। सिद्ध कीजिए कि रिक्त समुच्चय फाई संक्रिया स्टार का तत्समक है। मतलब जो है रिक्त समुच्चय जिसे हम फाई कहते हैं, यह स्टार संक्रिया का तत्समक है, तत्समक है। मतलब हमें जो फाई है फाई तत्समक अवयव हमें सिद्ध करना है, ठीक है। तत्समक अवयव सिद्ध करना है कि फाई जो है तत्समक अवयव है। इसके बाद में बताया गया है तथा पीएक्स के समस्त अवयव ए व्युत्क्रमणीय है इस प्रकार कि ए इनवर्स है ए का, मतलब ए इनवर्स ए, ए का जो इनवर्स है खुद ए ही है, हमें यह भी सिद्ध करना है। चलो हम एक एक करके सिद्ध करेंगे। सबसे पहले हमें क्या सिद्ध करना है, तो सबसे पहले हमें सिद्ध करना है कि फाई एक तत्समक अवयव है। हमें पता है कि फाई एक तत्समक अवयव हम कैसे सिद्ध कर सकते हैं। जो तत्समक अवयव होता है उसका मतलब हमने बताया था आप लोगों को पिछले वाले वीडियो में भी और उससे पिछले वाले वीडियो में भी मैंने इस टाइप के कुछ क्वेश्चंस लिए थे। आज ध्यान से देखिएगा, मैंने दोबारा बता रहा हूं यहाँ। तो हमें सिद्ध करना है फाई जो है तत्समक अवयव है। तत्समक अवयव को मैंने पिछले वाले वीडियोस में अच्छे से समझाया था, अगर आप में से नहीं देखा है किसी ने भी तो प्लीज, इसीलिए मैंने कहा है कि सीरियल से आप लोग वीडियोस देखते आइए, डेफिनेटली आपको समझ में आएगा, ठीक है। तो अब यहां पर हमें फाई अगर तत्समक अवयव सिद्ध करना है तो हमें पता है तत्समक अवयव के लिए क्या होना चाहिए कि ए स्टार ई इक्वल अगर ए होता है या फिर ई स्टार ए इक्वल अगर ए होता है तो ऐसी कंडीशन में हम कहते हैं कि जो ई होता है वह तत्समक अवयव होता है। कहने का मतलब है A star E equal A होना चाहिए, ई स्टार ए भी इक्वल ए होना चाहिए। ऐसी कंडीशन में हम ई को क्या कहते हैं, तत्समक अवयव होता है। यहां पर हमें फाई को तत्समक सिद्ध करना है, इसका मतलब है ई की जगह पर क्या होना चाहिए, फाई होना चाहिए। ई की जगह पर क्या होना चाहिए, फाई होना चाहिए। चलो हम कर लेते हैं भाई ई की जगह पर फाई। तो ध्यान से देखिएगा, ये बन जाएगा ए स्टार ई की जगह पर हमें रखना है फाई, ओके। तो यहां पर लिख देते हैं फाई इक्वल में क्या आ जाएगा, हमें ए लाना है, देखते हैं ए आता है कि नहीं। ए स्टार फाई हम निकालेंगे, अगर ए आएगा तो फिर हम कहेंगे फाई है जो तत्समक है, लेकिन ये भी कंडीशन साथ में फॉलो होनी चाहिए, ठीक है। चलो हम देखते हैं कैसे होगा। तो ए स्टार फाई का मतलब क्या है, तो ए स्टार बी का मतलब है ए माइनस बी, मतलब यहां पर ए है, यहां पर ए है, यहां पर स्टार स्टार बी की जगह पर फाई है, मतलब जहां पर हमें बी दिखेगा वहां पर फाई कर देना हमें। करते हैं जरा, ए ए की जगह पर ए माइनस बी की जगह पर फाई करना है, यूनियन लगाना है, फिर बी की जगह पर फाई करना है, माइनस में ए करना है, ओके। अब ध्यान से देखिएगा जरा, यहां पर ए माइनस फाई का मतलब क्या होगा, ए माइनस फाई। अब ध्यान से देखिएगा, ए से हमें फाई घटाना है। फाई क्या होता है, एक रिक्त समुच्चय जिसमें कोई अवयव नहीं होता है। जैसे अगर हम मान लें, मान लें आपको समझाने के लिए मैं कह रहा हूं ए माइनस फाई का मतलब क्या होगा, ए है हमारा वन टू थ्री, ओके, और बी है हमारा वन टू, ओके। तो अगर हम a माइनस बी करते हैं तो क्या हो जाएगा, a माइनस बी मतलब a से b वाले सारे अवयव घटा दीजिए, तो b में एक दो है, एक दो घटा दीजिए, क्या बचेगा, केवल थ्री बचेगा, मतलब a माइनस बी का वैल्यू आएगा थ्री। अगर हम यहीं पर b माइनस ए कर दें, ध्यान से देखिएगा, यहां पर समझने की कोशिश करिए, इधर उधर दिमाग ना ले जाइए। b माइनस ए अगर है तो b माइनस ए का मतलब क्या हो जाएगा, b से a के सारे अवयव घटा दीजिए, b से घटाने हैं a के सारे अवयव। अब a में तो एक दो है, एक दो जो बी में है और ए में वन टू थ्री तीनों है, तो हमें वन टू को हम घटा देते हैं, यहां से जो कॉमन है वही तो घटाए जा सकते हैं। अब बी में क्या बचेगा, जब बी से हमने ए वाले अवयव घटा देंगे तो बी में क्या बचने वाला है, कुछ नहीं बचने वाला है, मतलब बी में कुछ नहीं बचेगा। और इसी कुछ नहीं मतलब जिसमें कोई अवयव नहीं होता है, इसी को हम क्या कहते हैं बच्चा, फाई कहते हैं। फाई मतलब एक ऐसा समुच्चय होता है जिसमें कोई अवयव नहीं होता है, ठीक है। अब ध्यान से देखिए जरा, मान लिया ए कोई अवयव है, ए कोई अवयव है और माइनस करना है उससे फाई, फाई का मतलब क्या है, जिसमें कोई अवयव ही नहीं है, ओके। तो ए माइनस फाई मतलब ए से फाई घटाना है, ए के सारे अवयव ये हैं और ए से घटाना क्या है, कुछ भी नहीं घटाना है, क्योंकि इसमें फाई में कोई अवयव होता ही नहीं है तो घटाना ही कुछ नहीं है। और जब हम ए से कुछ घटाएंगे नहीं तो आंसर क्या होना चाहिए, ए ही आना चाहिए। मतलब ए माइनस फाई अगर हम करेंगे तो क्या आ जाएगा, ए के सारे के सारे अवयव बच जाएंगे क्योंकि उसमें से कुछ घटेगा ही नहीं। अर्थात हम कह सकते हैं ए माइनस फाई को केवल ए कहे, कहा जा सकता है। तो ए माइनस फाई को हम लोग क्या लिखने वाले हैं, केवल ए यूनियन आगे फाई माइनस ए क्या हो जाएगा। अच्छा फाई माइनस ए, फाई मतलब ये है और फाई से हमें ए घटाना है। ध्यान से देखिएगा, फाई से हमें ए घटाना है, तो फाई से ए घटाने का मतलब क्या हुआ बच्चा, तो फाई से ए घटाने का मतलब फाई, फाई के वो अवयव घटा दीजिए, फाई से वो अवयव घटा दीजिए जो ए के हों। तो ध्यान से देखिए, ए फाई में जब कोई अवयव ही नहीं था, इसमें से ए घटाइए, बी घटाइए, कुछ भी घटाइए, तो फाई में तो कुछ आने वाला नहीं, फाई में तो वैसे भी कुछ नहीं है, तो बचेगा वैसे भी कुछ नहीं, मतलब फाई में कुछ बचेगा ही नहीं जब ए घटा देंगे, क्योंकि फाई में कुछ था ही नहीं तो बचेगा क्या। अर्थात फाई से जब हम ए घटाएंगे तो वो फाई ही आने वाला है, ठीक है। ये बात याद कर लीजिए यार, किसी भी समुच्चय से अगर हम फाई घटाते हैं तो वह समुच्चय ही आता है, और अगर हम फाई से किसी समुच्चय को घटाते हैं तो फाई हमेशा आता है, ठीक है। ये दोनों बातें याद कर लीजिए अगर ये समझ में नहीं आ रही है, मेरे ख्याल से तो समझ में आ गया होगा, अगर नहीं आता है तो याद कर लीजिए। A minus phi equal phi होगा, B minus phi equal B होगा, C minus phi equal C होगा, इसी प्रकार phi minus A equal phi होगा, फाई माइनस बी इक्वल भी फाई होगा, C phi minus C equal भी फाई होगा, क्योंकि फाई में कुछ होता ही नहीं है तो ए बी सी कुछ भी घटाओ उसमें कुछ नहीं रहने वाला है, ठीक है। तो हम यहाँ पर फाई माइनस ए को क्या लिख देंगे बच्चा, फाई कर देंगे, ठीक है। अब ए और यूनियन बी करना है, मतलब ए और बी का यूनियन करना है। यूनियन का मतलब जानते हो क्या होता है, यूनियन का मतलब होता है दोनों के अवयव को कॉम्बिनेशन कर देते हैं। जैसे अगर हम बात करें यहाँ पर ए ये दिया गया है और बी हमारा दिया गया है थ्री एंड फोर, ओके। तो ए यूनियन बी क्या हो जाएगा, तो ए यूनियन बी का मतलब हो जाएगा वन टू थ्री एंड फोर, मतलब ए और बी वाले सारे अवयव मिला के लिख देने हैं, one two three four, sorry one टू थ्री फोर, भाई डबल किसी को नहीं करना है, वन टू थ्री फोर मतलब ए और बी के सारे अवयव इसमें आ गए, उसी को हम यूनियन कहते हैं। अब यहाँ पर ए यूनियन फाई करेंगे तो फाई का मतलब क्या है भाई, फाई यहाँ पर फाई का मतलब होता है इसमें कोई अवयव ही नहीं है। जब ए के साथ में किस फाई का यूनियन करेंगे तो इसमें कोई अवयव ही नहीं है, तो रहने वाले तो यही सारे अवयव हैं। इसका मतलब है ए यूनियन फाई में ए वाले ही अवयव रहेंगे, जिससे हम केवल ए कह सकते हैं। ए यूनियन फाई क्या हो जाएगा, ए ही रहेगा, ठीक है। ए यूनियन फाई क्या हो जाएगा, ए रहेगा। हमने देखा ए स्टार ई इक्वल क्या आया है, ए आया है, ठीक है। इसी प्रकार हम इसे भी निकालते हैं, किसे हम देखते हैं आगे हमें ई स्टार ए भी निकालना है और इसको भी देखना है हमारा क्या आंसर आने वाला है। ओके, तो देखते हैं जरा हम इसे निकाल करके कि ई स्टार ए इक्वल भी ए आना चाहिए, मतलब ई की जगह पर हमें क्या लिखना है, फाई, क्योंकि फाई को तत्समक अवयव सिद्ध कर रहे हैं ना हम। तो हम ए स्टार फाई निकाले, फाई स्टार ए निकालिए, ये भी हमारा ए आना चाहिए। कैसे आएगा तो देखते हैं भाई, यहां पर अब की बार हमें क्या करना है, ए ए की जगह पर ए है और बी की जगह पर ए है, सॉरी ए की जगह पर फाई है और बी की जगह पर ए है, तो ए की जगह पर हमें क्या लिखना है, phi minus A, okay, union B की जगह पर क्या है, ए है और माइनस ए की जगह पर क्या है, फाई है। ओके, ये हमने कर दिया है। अब इसको हम जरा सॉल्व करते हैं तो हमें मालूम है फाई से जब हम ए घटाते हैं, फाई में कुछ अवयव होता ही नहीं है, और जब कोई अवयव है ही नहीं फाई में तो बचेगा क्या, कुछ नहीं, मतलब फाई माइनस ए तो हमेशा फाई होने वाला है, अभी मैंने समझाया था। यूनियन करिएगा और ए माइनस फाई करिए, ए माइनस फाई का मतलब है ए से फाई घटाइए, फाई मतलब कुछ घटा ही नहीं, और जब घटाएगा नहीं तो एक ए बचा रहेगा, मतलब ए बचा रहा। अब फाई और ए का जब यूनियन करेंगे तो फाई वाले और ए वाले सारे के सारे अवयव उसमें लिखेंगे। अब हम देख रहे हैं फाई में तो कोई अवयव था नहीं, तो सारे के सारे अवयव किसके आ जाएंगे, ए वाले ही तो आएंगे, अर्थात हम कह सकते हैं फाई यूनियन ए क्या हो जाएगा बच्चा, ए ही हो जाएगा, ठीक है। तो हम देख रहे हैं कि ए स्टार फाई इक्वल भी ए है और फाई स्टार ए इक्वल भी ए है, अतः हम कह सकते हैं कि अतः यह क्या है, फाई जो है, सॉरी फाई, फाई तत्समक अवयव है, तत्समक अवयव है, ओके, तत्समक अवयव होगा। ये हम लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब आगे की एक बात मैं आप लोगों को और बता देता हूं। आगे इस क्वेश्चन में कुछ कहा गया है कि पीएक्स के समस्त अवयव ए व्युत्क्रमणीय हैं। ये भी हमें सिद्ध करना है कि पीएक्स के सारे के सारे अवयव व्युत्क्रमणीय हैं। इस प्रकार है कि ए इनवर्स जो है इक्वल है ए के, ए इनवर्स किसके इक्वल है, ए के है, ठीक है। चलो हम देखते हैं ए इनवर्स इक्वल है ए के, कैसे हम करते हैं, ठीक है। ध्यान से देखिएगा। देखो व्युत्क्रमणीय के लिए होता क्या है कि हमेशा याद रखिएगा ए स्टार बी इक्वल हमेशा जो तत्समक अवयव हो वो आ जाए। अगर ए स्टार बी करने पर हमारा तत्समक अवयव आ जाता है तो हम कहते हैं वह, मतलब जो बी है वह ए का व्युत्क्रमणीय होगा, ठीक है। बी ए का व्युत्क्रमणीय कब होगा, जब ए स्टार बी हमेशा फाई आ जाएगा, मतलब तत्समक अवयव आ जाएगा, ठीक है।
अब यहां पर बताया गया है कि px के समस्त अवयव a व्युत्क्रमणीय है, मतलब a ही अवयव व्युत्क्रमणीय है। इस प्रकार की a इनवर्स जो है a ही है, a इनवर्स जो है a ही है, मतलब a का हम a के साथ ही करेंगे बाइनरी, ठीक है। तो करते हैं जरा, a का हम a के साथ बाइनरी ही करते हैं, b के साथ नहीं करना हमें, ठीक है। A का a के साथ ही बाइनरी करना है, हम यहीं पर लिख देते हैं कि a का a के साथ बाइनरी करने पर क्या आना चाहिए, फाई आना चाहिए। तो देख लेते हैं एक बार कि फाई आ रहा है या नहीं। चलो ए का ए के साथ बाइनरी किया तो ए स्टार बी का मतलब था A minus B union B minus A, लेकिन अब बी तो है नहीं, ए स्टार ए ही है, तो जहां पर बी है वहां पर भी ए हो जाएगा, तो ये हो जाएगा ए माइनस ए और union A minus A, okay. ये हो जाएगा जीरो, मतलब जीरो का मतलब क्या हो जाएगा, यहां पर कोई भी ए से ए माइनस हो जाएगा, मतलब ए के सारे अवयव ए से माइनस हो जाएंगे, तो वहां पर कौन से अवयव बचेंगे, कुछ भी नहीं बचेगा, अर्थात यहां पर एक रिक्त समुच्चय आ जाएगा, फाई जिसे कहते हैं। यूनियन ए से ए माइनस हो जाएगा, वो भी खाली हो जाएगा, ये भी रिक्त समुच्चय हो गया, और फाई का यूनियन फाई क्या हो जाएगा, फाई ही हो जाएगा। इसका मतलब ये क्या हुआ, इसका मतलब है कि जो ए का ए इनवर्स है, अर्थात हम कह सकते हैं अतः अतः ए का इनवर्स ए ही है, अर्थात हम ए इनवर्स इक्वल ए कह सकते हैं, ठीक है। ए का व्युत्क्रम ए ही होगा, यह हमने सिद्ध कर दिया है, ठीक है। चलो हम अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 14 पर। ध्यान से देखिएगा क्वेश्चन नंबर 14 को, और इसे भी हम लोग बहुत ही आसानी से सॉल्व करने वाले हैं, बहुत ही ईजी तरीके से सॉल्व करने वाले हैं, कुछ भी डरने की बात नहीं है। और आपको अगर वीडियो पसंद आता है तो भाई लाइक ज़रूर करिएगा, ठीक है, जिससे हमारा थोड़ा सा उत्साह बढ़ता है और आप, जिससे हम आप लोगों के लिए अच्छे से अच्छे वीडियो लाते रहते हैं, ठीक है। तो चलो हम स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 14 दिया गया निम्नलिखित प्रकार से समुच्चय, एक समुच्चय दिया गया है 0 1 2 3 4 5, अब पता नहीं कहां तक है, सॉरी यहाँ फाइव तक ही है, कोई बात नहीं है। फाइव में एक द्विआधारी संक्रिया स्टार परिभाषित कीजिए। यहाँ पर एक परिभाषित संक्रिया दी गई है A star B, okay. A star B equal क्या दिया गया है, तो ए स्टार बी इक्वल दो दो भागों में इसको परिभाषित किया गया है। पहले दिया गया है ए प्लस बी और यहां पर दिया गया है A plus B minus six, okay. यदि ए प्लस बी कब था, यदि हमारा ए प्लस बी जो है वो लेस देन है सिक्स से, ओके, लेस देन है सिक्स से तब, और अगर अगर हमारा a प्लस बी जो है ग्रेटर देन है या फिर इक्वल है सिक्स से, तब हमें ये लेना है, ओके। हमने ये ले लिया है। अब देखते हैं आगे क्या दिया गया। सिद्ध कीजिए कि शून्य इस संक्रिया का तत्समक है। हमें क्या सिद्ध करना है कि जो जीरो है इसका तत्समक है, हमें जीरो को तत्समक सिद्ध करना है, तथा समुच्चय का प्रत्येक अवयव व्युत्क्रमणीय है। इस प्रकार के सिक्स माइनस ए ए का प्रतिलोम है। सिक्स माइनस ए जो है वो ए का प्रतिलोम है, हमें ये सिद्ध करना है। चलो हम देखते हैं कैसे होता है यह, ठीक है। ध्यान से देखिएगा, अभी हमें सबसे पहले जीरो को तत्समक अवयव सिद्ध करना, और हमें मालूम है तत्समक अवयव के लिए एक कंडीशन होती है, A star E equal A होना चाहिए और ई स्टार ए इक्वल भी होना चाहिए ए। ओके, हम देखते हैं हमें जीरो यहाँ पर ई जो तत्समक होता है तब होता है, यहाँ पर जीरो अगर तत्समक करना है तो ई की जगह पर हमें क्या लिखना होगा, जीरो लिखना होगा। तो चलो लिखते हैं ई की जगह पर जीरो। तो सबसे पहले हम ई इक्वल जीरो जब रखेंगे तो क्या बन जाएगा, ए स्टार जीरो इक्वल हमारा क्या आना चाहिए, ए आना चाहिए। हम देखते हैं कैसे आता है, ए स्टार बी, तो ठीक है, ए स्टार बी इक्वल क्या है, ए प्लस बी है। तो ए प्लस बी का मतलब क्या होगा, ए तो ए रहेगा प्लस बी मतलब हो गया है जीरो, और ए और जीरो का योग क्या हो जाएगा भाई, ए ही हो जाएगा। मतलब ए स्टार जीरो इक्वल तो ए आ गया है, ये बात कंडीशन फिल हो रही है। अब इसकी अगर बात करें तो यहां पर हम देखें जीरो स्टार ए इक्वल भी हम लोग निकालेंगे, क्योंकि ई की जगह पर जीरो रखना है। जीरो स्टार ए देखेंगे तो यहां पर जीरो प्लस ए हो जाएगा, तो फिर यहां पर ए आ जाएगा, ठीक है। तो अतः हम कह सकते हैं कि अतः जीरो क्या है, तत्समक अवयव है, तत्समक अवयव है। ओके, तत्समक अवयव है, जीरो हमारा तत्समक अवयव है, ये हम सिद्ध कर चुके हैं। आगे अभी हमें क्या सिद्ध करना है, तो मैंने अभी बताया था, अभी आगे हमें सिद्ध करना है कि इस प्रकार प्रतिलोम हमें सिद्ध करना है कि समुच्चय का प्रत्येक अवयव व्युत्क्रमणीय है। इस प्रकार की सिक्स माइनस ए, ए का प्रतिलोम है। कौन, सिक्स माइनस ए जो है वो ए का प्रतिलोम है, सिक्स माइनस ए जो है वह ए का प्रतिलोम है। पहले वाले में क्या था, ए इनवर्स ए था, ए ही ए का इनवर्स था, इसलिए ए का ए इनवर्स के साथ में हम लोगों ने किया था। लेकिन यहां पर सिक्स माइनस ए, ए का इनवर्स है, इसका मतलब है हमें मालूम है इनवर्स के लिए एक कंडीशन होती है ए स्टार बी इक्वल क्या होना चाहिए, जो भी तत्समक इसका अवयव होना चाहिए। यहां पर तत्समक अवयव जीरो है तो जीरो होना चाहिए, लेकिन ए स्टार बी का मतलब यहां पर क्या है, ए यहां पर ये है और बी यहां पर ये है, इन दोनों को लेके चलना है और हमें वो आंसर दिखाना है। चलो हम देखते हैं कैसे करते हैं इसको, ध्यान से देखिएगा, ध्यान से देखिएगा। हमने क्या ले लिया है, सिक्स माइनस ए, ये ए हो गया, स्टार ए इक्वल में हमें क्या दिखाना है, तो हमें दिखाना है जीरो दिखाना है, ठीक है, क्योंकि हमें तत्समक अवयव दिखाना है। चलो हम देखते हैं आता है जीरो या नहीं आता है। तो ये हो गया है हमारा पूरा ए, ये हो गया हमारा B, A star B, A star B का मतलब है हमेशा यहां पर याद रखना, जब जब ए प्लस बी सिक्स से ग्रेटर हो, यहां पर सिक्स और ये भी ए है तो जुड़ेगा तो सिक्स या सिक्स के इक्वल ही हो जाएगा, क्योंकि हम देख रहे हैं सिक्स माइनस ए और जब ए को जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा सिक्स, और जब हमें मालूम है जब ए प्लस बी जब सिक्स से ग्रेटर हो तो हमें क्या करना है, हमें ग्रेटर हो या इक्वल हो, तब हमें ये वाला इक्वेशन लेना है। तो हमें ये वाला इक्वेशन लेना है, ए स्टार बी इक्वल क्या हो जाएगा, ये ए है, ये स्टार बी है, तो हमें ये इक्वेशन लेना है ए प्लस बी, ओके। तो ए ये है प्लस बी ये है, तो ए क्या है six minus A plus B क्या है ए और माइनस का सिक्स, माइनस का सिक्स, ठीक है, A plus B minus six, ये ए हो गया plus B minus six, A से ए कैंसिल आउट हो जाएगा छः और छः कैंसिल आउट हो जाएगा, क्या बचेगा जीरो। अर्थात हम देख रहे हैं कि A star B equal zero आ रहा है, मतलब तत्समक आ रहा है। अगर तत्समक आया है तो इसका मतलब क्या है कि यह सिक्स माइनस ए, ए का व्युत्क्रम है या व्युत्क्रमीय है, हम ये सिद्ध कर चुके हैं। लिख देना आता सिक्स माइनस ए, ए का व्युत्क्रम है या प्रतिलोम है, ठीक है। तो ये सिद्ध हो चुका है, आप लोग आसानी से इसे भी समझ गए होंगे, ठीक है। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 15 पर, ठीक है। आज का क्वेश्चन नंबर 15 देखते हैं, इसमें क्या दिया गया है, आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, ध्यान से देखिएगा। दिया गया है, मान लीजिए कि ए एक समुच्चय दिया गया है ए, ठीक है, ए समुच्चय दिया गया है, उसमें क्या है minus one zero one two, okay, minus one zero one और टू, ओके। बी दिया गया है, बी क्या दिया गया है, तो बी बताया गया है minus four minus two zero two, minus four minus two zero और टू, ओके, ये दिया गया है। और F and G A to B, okay, F और जी दोनों के दोनों जो है वो क्या है, दोनों के दोनों ए से बी ही है, मतलब इनका डोमेन जो है ए है, उनका कोडोमेन है बी, ठीक है, दोनों का। आगे बताया गया है क्रमशः एफ एक्स जो दिया गया है, जो फलन दिया गया है function f x is equal to x square minus x दिया गया है, और जो एक्स बिलोंग कर रहा है ए से, और यहाँ पर एफ एफ जी जो दिया गया, sorry g x, okay, g x जो दिया गया है वो क्या दिया गया है, तो g x is equal to two into x minus two, two into में x minus one by two mod के भीतर है, ठीक है, इतना दिया गया है, और माइनस वन, माइनस वन यहाँ भी x बिलोंग करता है a से, ठीक है। तो यहाँ पर सिद्ध क्या करना, द्वारा परिभाषित फलन है, ये दोनों इस तरह से परिभाषित हैं, क्वेश्चन में दिया गया है। अब बताया गया क्या f तथा g समान है, अपने उत्तर का औचित्य बतलाइए। F और g दोनों क्या फलन समान है, आपको बताना है, अपने उत्तर का औचित्य दिखाना है, आखिर क्यों समान है, ठीक है। तो चलो देखते हैं कैसे हम इसे सिद्ध करते हैं। सबसे पहले हम क्या करते हैं, x जो है a से बिलोंग कर रहा है, तो x में पहले हम a, a, a जो है x का वैल्यू हम माइनस वन ले लेते हैं, क्योंकि a से बिलोंग कर रहा है, a के चार अवयव है, सबसे पहले हम माइनस वन ले लेते हैं। When x equal minus one, okay, minus one लेंगे तो f, f minus one निकालिए जरा, तो माइनस वन का स्क्वायर माइनस वन और ये हो जाएगा माइनस वन का square plus one minus one equal क्या हो गया जीरो, ठीक है। जरा जी एक्स को निकालिए, क्योंकि यहाँ पर भी x जो है वो a से ही बिलोंग कर रहा है, तो हम क्या ले लेंगे जी एक्स, x की जगह पे क्या रखना है माइनस वन ही सबसे पहले रखना है, तो टू मॉड में minus one minus one by two minus one, okay. इसको हम जरा सॉल्व करते हैं तो ये हो जाएगा टू, टू टू जा टू वन जा two, two and minus one minus का थ्री हो जाएगा, माइनस का थ्री बाई टू और माइनस का वन, ओके, इतना हो गया है। अब आगे हम क्या करने वाले हैं, तो रखते हैं x की जगह पर हम रखेंगे माइनस वन का स्क्वायर, माइनस एक्स की जगह पर रखेंगे माइनस वन, तो ये हो जाएगा माइनस वन का स्क्वायर वन और माइनस माइनस हो जाएगा प्लस का वन इक्वल हो जाएगा टू। ओके, ये तो आ गया है टू। अगर हम g की भी बात करें, g माइनस वन निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर भी x जो है ए से ही बिलोंग कर रहा है तो ए का पहला अवयव हमने ले लिया है। यहाँ पर x यहाँ पर क्या रखने वाले हैं, minus one minus one by two minus one. Okay, so यहाँ पर हम जो सॉल्व करेंगे तो ये टू हो जाएगा, दो एकम दो और एक तीन, यहाँ पर माइनस का तीन बटे दो और माइनस वन आ जाएगा। बच्चा जब हम माइनस से बाहर निकालेंगे तो ये हो जाएगा दो और माइनस बाहर जब आएगा तो मार्ड से बाहर निकलेगा तो प्लस का आ जाएगा तीन बटे दो माइनस वन, दो से दो कैंसिल, तीन से एक घटेगा तो यहाँ पर भी दो आ गया। मतलब जी एफ माइनस वन दो आया है, एफ जी माइनस वन भी दो आया है। अभी तो हमें बराबर दिख रहे हैं। अब दोबारा देखते हैं आगे एफ इक्वल एक्स इक्वल जीरो लेने पर, तो एक्स इक्वल जब जीरो लेंगे तो एफ जीरो निकालते हैं, एफ जीरो मतलब जीरो का स्क्वायर माइनस जीरो, तो यहां पर क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। और जी जीरो को जरा निकालते हैं तो जी जीरो का वैल्यू क्या होने वाला, ध्यान से देखिएगा, जी जीरो हम निकालते हैं तो टू इंटू में zero minus one by two minus का वन। अच्छा जीरो से अब कोई लेना देना, माइनस वन बाई टू है, माइनस जब बाहर मॉड से आएगा तो माइनस तो बचेगा नहीं, केवल one by two minus one, two two cancel, एक से एक जाएगा, ये भी आ जाएगा जीरो। इसका मतलब अभी भी हमारा समान दिख रहा है दोनों चीजें, ये भी जीरो आया वो भी जीरो आया। अब हम x इक्वल वन की बात करते हैं तो x इक्वल जब वन होगा तब ध्यान से देखिएगा एफ वन निकालेंगे, x की यहाँ पर वन रखना है तो वन रखिएगा, यहाँ पर हो जाएगा वन का स्क्वायर माइनस का वन इक्वल वन का स्क्वायर वन होता है, माइनस का वन का इक्वल वन तो वन ही रहता है, जीरो हो जाएगा। यहाँ पर अगर हम बात करते हैं वन की तो ये हो जाएगा जी एक्स की जगह पर क्या रखना है वन, तो यहाँ पर हो जाएगा टू एंड एक्स जगह पर one minus one by two और माइनस का वन। अगेन यहाँ पर दो एक कम दो, दो से एक जाएगा एक बटे दो, मतलब दो इंटू में एक बटे दो और मॉड से बाहर निकलेगा तो प्लस का ही एक बटे दो बचेगा, प्लस का वैसे भी बचा है, ये टू से टू कैंसिल, एक से एक जाएगा, पुनः जीरो आ जाएगा। ठीक है, मतलब ये जीरो आया तो वो भी जीरो आया है, अभी भी हमें समान दिख रहा है, बराबर दिख रहा है जी एक्स और एफ एक्स। ठीक है, अब हम देखते हैं लास्ट वाली condition x is equal to two पर। ओके, तो x is equal to two पर देखते हैं, एफ एक्स यहाँ पर टू रख रहा है, टू का स्क्वायर रखेंगे माइनस का टू, टू का स्क्वायर क्या होता है फोर माइनस का टू हो जाएगा बच्चा, ये हो जाएगा टू। ओके, यहाँ पर हम देखते हैं जरा जी टू की अगर बात करें तो जी टू पे क्या हो जाएगा, यहाँ पर टू लिखिएगा, एक्स की जगह पर हम लिखेंगे two minus one by टू और माइनस का वन। अगेन हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं, टू दो एक दो दुना चार में से एक गया तीन बटे दो, तो ये तीन बटे दो हो गया, माइनस का एक, दो से दो खत्म, तीन से एक गया, क्या बचेगा दो। हम देख रहे हैं कि जी एफ टू भी जी टू और एफ टू दोनों बराबर हैं, एफ वन जी वन बराबर हैं, एफ जीरो जी जीरो बराबर हैं और F minus one G minus one भी बराबर है, ठीक है। तो सारी की सारी वैल्यूज अगर बराबर है तो हम कह सकते हैं, अब क्या कह सकते हैं, जो कहा गया था हमें, जो सिद्ध करना था, बताना था, पूछ रहा था कि बता रहा था क्या एफ तथा जी समान है, तो कहेंगे यस एफ और जी समान है, क्योंकि एफ माइनस वन बराबर है G minus one, F zero बराबर है जी जीरो, एफ वन बराबर है जी वन और एफ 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 टू बराबर है जी टू, ओके, इसलिए ये दोनों समान हैं, ठीक है। तो यहाँ तक हम लोगों ने देख लिया है, बहुत ही आसानी से, बहुत ही सरल क्वेश्चन थे और आप लोगों ने बहुत ही अच्छे तरीके से इनको समझ लिया गया लिया होगा। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को ये क्वेश्चन समझ में आए होंगे। आगे के जो क्वेश्चंस हैं ये ऑप्शनल हैं, आप लोग कर ही सकते हैं, आगे मुझे कोई बताने की ज़रूरत नहीं है। तो मैं मुझे विश्वास है कि आप लोगों को समझ में आ रहा होगा और अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, ठीक है, तो इसे लाइक करिएगा और अपने दोस्तों के साथ, अपने जो भी बच्चे हैं, स्टूडेंट हैं, जो पढ़ते हैं आप लोगों के साथ में, उनके साथ भी शेयर करिए, क्योंकि वो भी आ सकें इस चैनल पर और वो भी इस चैनल का हिस्सा बन सकें, ठीक है। तो आज की क्लास में बस इतना ही रखने वाले हैं। नेक्स्ट क्लास में हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं शायद कंटिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी, तो हम लोग स्टार्ट करेंगे। तब तक के लिए बाय बाय।